नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS Nursing और पैरामेडिकल की फाइनल रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। तो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं तो उनके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन करने से पहले जान लेनी चाहिए। आप जानकारी के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आपको AIIMS Nursing या पैरामेडिकल से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पे आपको समय समय पर देखने को मिलेगी, चाहे वो एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड हो, फाइनल रजिस्ट्रेशन में आपको क्या-क्या किस तरीके से स्टेप फॉलो करनी है तो सारी डिटेल्स में आपको बताई जाएगी। काउंसलिंग प्रोसेस किस तरीके से होगी, साथ ही स्टडी मटेरियल वगैरह, कट ऑफ कितनी रहेगी, एडमिट कार्ड रिलेटेड, तो अंत तक दोस्तों आपको AIIMS Nursing या पैरामेडिकल की सारी इन्फॉर्मेशन है वो हमारे चैनल पे मिलती रहेगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, क्योंकि अभ्यर्थी हैं वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिलने की वजह से हैं उन्हें काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आप निश्चित होकर रहिए, आपको एम्स से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगी आपको सबसे पहले हमारे चैनल पे प्राप्त हो जाएगी। और दोस्तों बात करें स्टडी मटेरियल की, तो स्टडी मटेरियल के लिए दोस्तों मैंने आपको पूर्व में बता दिया है कि आप ऑल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उन्हें आप बार-बार सोल्व कीजिए, उन्हें रिवाइज़ कीजिए। और साथ ही आपको एनसीईआरटी के एमसीक्यू विथ सॉल्यूशंस वो भी आपको सॉल्व करने हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के तीनों सब्जेक्ट के। तो आप अपनी जो सीट है वो कंफर्म कर सकते हैं दोस्तों कम समय में। दोस्तों यही एक तरीका है कि आपको एम्स में है अपनी सीट है वो रिजर्व कर सकते हैं। तो आपको किस तरीके से परचेज़ करना है दोस्तों एम्स के previous year question paper Hindi और इंग्लिश में दोनों के सेपरेट लिंक है दोस्तों और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जिस सब्जेक्ट के आपको परचेज़ करने हैं तो वो आप परचेज़ कर सकते हैं लिंक पे क्लिक करने के बाद में। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप जैसे AIIMS Paramedical फिजिक्स के लिंक पे आपने क्लिक किया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ये इंग्लिश में दिया गया है दोस्तों, इंग्लिश और हिंदी में सेपरेट है, तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अगर साथ ही आपको अन्य सब्जेक्ट के भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर या एनसीईआरटी के MCQ with solution chapter wise अगर वो परचेज करने हैं तो आप व्यू स्टोर पर क्लिक करके आप सारे डिटेल्स में जो जितने भी सब्जेक्ट हैं तो उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और जो जितनी भी स्टडी मटेरियल्स हैं वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो AIIMS Paramedical फिजिक्स के इंग्लिश में जो लिखा हुआ है दोस्तों तो वो इंग्लिश में रहेगा, जहाँ पे हिंदी वर्ड लिखा हुआ है तो वो हिंदी में पेपर रहेगा दोस्तों और हिंदी मटेरियल रहेगा। तो यहाँ पे आपको बाय now पे क्लिक करना है। बाय now पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है, name, email ID, contact number और नेक्स्ट पे क्लिक करके 99 का पेमेंट आपको पे करना है और आपके पास में जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं वो डाउनलोड हो जाएगा। उनका बार बार सोल्व कीजिए, और सोल्व करने के बाद में ही दोस्तों आपको अगर लगता है कि आपका अच्छी प्रिपरेशन हो गई है तो मैं ये हंड्रेड परसेंट मानता हूँ कि आप अपनी एम्स में सीट है वो सुनिश्चित कर लेंगे। और साथ ही आपको एन सी ई आर टी के जो एम सी क्यू हैं वो भी आपको सोल्व करने हैं तीनों सब्जेक्ट के दोस्तों, क्योंकि दोस्तों कंपटीशन इतना बढ़ गया है हद से ज़्यादा, लिमिटेड सीट है, लाखों की संख्या में फॉर्म फिल किए गए हैं। जो अभ्यर्थी आपसे दो कदम आगे चल रहे हैं उन्होंने अपना जो सिलेबस वो पहले ही कंप्लीट कर लिया है और वो अब N C E R T based M C Q और ऑल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उन्हें ही बार बार रिवाइज़ कर रहे हैं। तो मेरा दोस्तों आपको यही कहना है कि आप बार बार रिवाइज़ कीजिए और अगर आप सिलेबस को कवर करने में लगेंगे दोस्तों इतने कम समय में आप सिलेबस को नहीं कवर कर पाएंगे। तो इससे अच्छा बेस्ट वे यही रहता है कि आप एमसीक्यू जितने ज़्यादा हो सके उन्हें सोल्व कीजिए एनसीईआरटी बेस्ड और all previous year question paper के। तो दोस्तों इससे आप अपनी सीट है वो सुनिश्चित कर सकते हैं। आप जैसे ही व्यू स्टोर पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने NCERT based chapter wise objective physics with solution physics के इलेवंथ और ट्वेल्थ के एनसीईआरटी के आपको टोटल एमसीक्यू हैं चैप्टर वाइज वो मिल जाएंगे, साथ ही आपको सॉल्यूशंस भी मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये केमिस्ट्री के हैं और ये बायोलॉजी के, तो तीनों सब्जेक्ट के हैं दोस्तों, तो ये भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको हिंदी में मटेरियल चाहिए all previous year question paper physics के हैं, पैरामेडिकल के अलग हैं और नर्सिंग के अलग है, रसायन विज्ञान के हैं, तो ये हिंदी में भी आपको सारा का सारा स्टडी मटेरियल है दोस्तों वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा और इसी के ज़रिए आप अपनी जो सीट है वो सुनिश्चित कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हो गई स्टडी मटेरियल की। अब जो इम्पोर्टेंट अपना टॉपिक था उस पर बात करते हैं। तो दोस्तों जो अभ्यर्थी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C, S T, O B C, E W S से बिलोंग करते हैं, तो उनके लिए इम्पोर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या है। तो दोस्तों पिछले ईयर देखा गया था कि काफ़ी सारे अभ्यर्थी थे, उन्होंने अच्छी खासी रैंक भी हासिल की थी, लेकिन फिर भी उनका एडमिशन वो नहीं हो पाया था, उनका रजिस्ट्रेशन वो कैंसिल हो गया था। तो उसका रीज़न यही था कि दोस्तों जो S C, S T, O B C, E W S category से बिलोंग करते हैं, तो ज़्यादातर जो अभ्यर्थी थे वो ओ बी सी कैटेगरी के, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के थे, उनके फॉर्म रिजेक्ट हुए थे क्योंकि उन्होंने जो अपना सर्टिफिकेट है ओ बी सी का या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का, तो उन्होंने अपना पुराना जो सर्टिफिकेट था वो अपना सर्टिफिकेट है वो दिया था, उसकी इन्फॉर्मेशन दी थी, इस वजह से उनका रिजेक्ट हो गया था। तो उसी के रिगार्डिंग इस इंफॉर्मेशन के बारे में काफ़ी सारे अभ्यर्थियों को पता नहीं रहता है, तो वो फॉर्म तो फिल कर देते हैं, फाइनल रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस में है वो फॉर्म फिल कर देते हैं, उसमें ओबीसी कैटेगरी, एससी, एसटी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी फिल कर देते हैं, लेकिन उन्हें ये पता नहीं होता कि जब आपकी रैंक अच्छी खासी आपको मिली है तो आपको जो Cast certificate है तो वो कब से कब तक का इश्यू हुआ हुआ होना चाहिए। अगर उससे पहले या बाद का है तो वो आपका रिजेक्ट माना जाएगा, आपको उस कैटेगरी में शामिल नहीं किया जाएगा। एम्स के द्वारा बिल्कुल क्लियरली बताया गया कि अगर आपके डॉक्यूमेंट में या आपके द्वारा कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर फॉल्स निकलती है तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो जैसे कि criteria for other backward classes non non creamy layer, तो नॉन ओबीसी के एनसीएल नॉन क्रीमीलेयर के अभ्यर्थी हैं तो उनको बीएससी नर्सिंग के अभ्यर्थी हैं तो उनकी जो एग्जाम डेट है वो 14 जून 2021 मंडे को है। तो उनका जो ओबीसी का इश्यू डेट है दोस्तों तो वो 15 छः 2020, आप ईयर ध्यान में रखिए 15 छः 2020, अभी 2021 चल रहा है, 14 छः 2020 के बीच में आपका बना हुआ होना चाहिए। अगर जिन अभ्यर्थियों ने पहले बना रखा है या पुराना है तो वो रिन्यू करवा लें ई मित्र पर जाके, और 15 छः 2020 से 14 छः 2020 के बीच में ही आपका हुआ होना चाहिए बना हुआ। तो पहले बना रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, उन उसमें केवल आपको रिन्यू ही करवाना है। रिन्यू करते ही ये डेट आपकी वहाँ पे आ जाएगी। अगर BSc nursing post basic BSc या पैरामेडिकल कोर्सेज की करना चाहते हैं तो उसके 27 जून 2021 संडे को है, और इनका जो ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट है वो 28 छः 2020 से 27 छः 2021 के बीच में इशू डेट होनी चाहिए उसमें दोस्तों। और इसका जो फॉर्मेट है वो सेंटर के लेवल पे जो फॉर्मेट जारी किया जाता है वो होना चाहिए, वो आपको ई मित्र पे मिल जाएगा। अगर आपने पहले बनवा रखा है सेंटर लेवल का तो वो भी आपका इसमें चल जाएगा दोस्तों। स्टेट लेवल का आपका नहीं होना चाहिए, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर का आपका सेंटर लेवल का ही बना हुआ आपका Cast certificate होना चाहिए। तो अगर आप अपना फाइनल रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो ई मित्र पे जाके करवाना चाह रहे हैं तो मैं ये मानता हूँ कि आप साथ में जो ये वाला सर्टिफिकेट है उसको भी आप रिन्यू करवा लीजिए, जिससे कि आपको बार-बार में आना जाना ना पड़े। तो दोस्तों ये डेट आप ज़रूर ध्यान में रखिए, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ये इम्पोर्टेंट है। इसी के चक्कर में दोस्तों आप अच्छी खासी प्रिपरेशन करते हैं लेकिन आपका एडमिशन नहीं हो पाता है। छोटी-छोटी चीज़ों को भी दोस्तों ध्यान रखना होता है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई OBC NCL non creamy layer के लिए, और क्रीमीलेयर वाले अभ्यर्थी वो जनरल में काउंट किए जाते हैं दोस्तों, तो जनरल में ही काउंट होंगे वो। अब ये एस सी एस टी की बात करें दोस्तों तो एस सी एस टी का दोस्तों इसमें कोई रिन्यूअल का नहीं दे रखा है कि कब से कब तक का इश्यू हुआ हुआ होना चाहिए। इसमें जो दिया गया है कि ministry of home affair prescribed in ministry of home affairs number forty two oblique twenty one forty nine N G S dated the जो अट्ठाईस एक उन्नीस सौ बावन का जो एक्ट था उसके हिसाब से इसमें उनतीस दस उन्नीस सौ सतहत्तर के बाद का बना हुआ होना चाहिए। तो इसमें कोई इनका तो कोई इश्यू नहीं है, तो इनको कोई डेट का नहीं दिया गया एस सी एस टी के लिए। अब जो नेक्स्ट है दोस्तों वो बात करते हैं फिजिकल हैंडीकेप के लिए। तो फिजिकल हैंडीकेप के लिए दोस्तों जो डिसेबिलिटी एक्ट है 2016, तो उसके बाद का आपके पास में अगर आप फिजिकल हैंडीकेप हैं, पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, आपके 5% सीट है उनको रिजर्व रहती है, तो आपके जो डिसेबिलिटी एक्ट है 2016 उसके बाद का आपका पास बना हुआ होना चाहिए।
तो ये आपका हो गया फिजिकल हैंडीकैप का। अब नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों ई डब्ल्यू एस का। ई डब्ल्यू एस के अभ्यर्थी काफ़ी सारे हैं तो उनके ये इश्यू रहता है। पिछली बार में ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी ही वो उनके फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे, एडमिशन नहीं ले पाए थे। उन्हें अभी भी रिग्रेट है उसी चीज़ का, क्योंकि उन्हें इस चीज़ का पता नहीं था। यूट्यूब चैनल्स पे देखा लेकिन कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन वो प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। जो इश्यू डेट है ईडब्ल्यूएस की तो वो एक चार दो हज़ार इक्कीस से चौदह छः दो हज़ार इक्कीस के बीच में होना चाहिए। अगर बीएससी नर्सिंग का कोर्स है उसका एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं तो ये डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं बार बार आपको इसे पे ही हाईलाइट कर रहा हूँ कि ये डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बीएससी नर्सिंग पोस्ट बेसिक और बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज की कर रहे हैं तो 27 जून को एग्जाम है। एक चार दो हज़ार इक्कीस से सत्ताईस छः दो हज़ार इक्कीस के बीच में आपका जो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है तो वो बना हुआ होना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है दोस्तों, इस पर आपको ध्यान रखना है। तो ये दोस्तों इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो E W S, O B C और S C S T category और फिजिकल हैंडीकैप थे उन अभ्यर्थियों के लिए। तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों आप स्टडी पे फोकस कीजिए, आपके मन में काफ़ी सारी चीज़ें आ रही होगी कि सर एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। अगर जिन अभ्यर्थियों को बेसिक रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है, एक्सेप्टेड है, तो उन्हें बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, चिंतित नहीं होना है। आप निश्चित रहिए, जो भी अपडेट आएगी, जिस तरीके का भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए दोस्तों वो मैं आपको समय समय पर उपलब्ध करवाता रहूँगा। आप बस स्टडी पे फोकस कीजिए, कॉन्सेंट्रेट रखिए, भ्रमित ना हो और बिल्कुल भी पैनिक ना हो दोस्तों। पैनिक होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। कोई भी दिक्कत रहती, कोई भी इश्यू रहता है दोस्तों, तो आपको इंस्टाग्राम का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ फॉलो करके मुझे पूछ सकते हैं और मैं वहाँ हर अभ्यर्थी को रिप्लाई करता हूँ, रेस्पॉन्स करता हूँ। ऐसे नहीं कि किसी को इग्नोर किया जा रहा है, मैंने प्रत्येक अभ्यर्थी को वहाँ पे रिप्लाई किया। तो आप ऐसा ना सोचें, कोई भी डाउट रहता है तो आप पूछ सकते हैं। और I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। बस आपसे यही विनती है, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।